मासिक धर्म स्वच्चता जागरुकता कारिक्रम केरल राज्य महिला विकास निगम की एक पहल सामाजिक न्याय विभाग केरल राज्य सरकार इस परियोजना का डिजाइन और अवधारणा केरल राज्य महिला विकास निगम द्वारा किया गया है शीपैट परियोजना का कार्यान वयन HLL Life Care Limited द्वारा किया गया है जो भारत सरकार का एक उपकरम है शीपैट स्कूल की छात्राओं के लिए केरल सरकार की एक परियोजना है जिसकी पहल और अवधारणा केरल राज्य महिला विकास निगम द्वारा की गई है और इस परियोजना का कार्यान वयन HLL Life Care Limited द्वारा किया गया है इस परियोजना का प्राथमिक उद्देश किशोर लड़कियों में मासिक धर्म के बारे में गलत धार्णाओं को दूर करना और उनको उचित ज्यान प्रदान करना है हम इस परियोजना को तीन चरणों में लागू कर रहे हैं पहले चरण में चात्राओं को स्वच्छ और अच्छी गुणवत्ता वाले सेनेटरी नेपकिन दिया जाता है दूसरे चरण में प्रदूशन नियंतरन बोड के दिशा निर्देशों के अनुसार नेपकिन इंसिनेरेटर फितरित किये जाते हैं इसरे चरण में चात्राओं को ये संदेश देने के लिए अभिमुकी करण कक्षाएं आयोचित की जाती हैं कि महावारी बस एक प्राक्रतिक प्रक्रिया है और इसे घ्रणा की भावना से नहीं लिना चाहिए इन कारेक्रमों को कार्यान विद करने के लिए हमें केंद्रिय सारवजनिक शित्र के यूनिट HLL Life Care Limited से समर्थन प्राप्त हो रहा है जागरुकता कक्षाओं का आयोजन केरल सरकार की निधी के साथ किया जाता है नेपकिन और इंसिनरेटर के प्रापन के लिए स्तानिय स्वर्ष सरकारी संस्थानों की निधी का उपयोग किया जाता है अभी तक 1200 स्कूलों में शिमैट परियोजना पूरी की गई है हम अन्य सरकारी और सरकारी सहायता प्राप्त स्कुलों में भी जल से जल वित्रण पूरा करने की उम्मीद रखते हैं हम इस वर्ष 500 स्कुलों में और अगले वर्ष तक 730 स्कुलों में इस जागरुपता कारिक्रम पूरा करने का लक्ष रख रहे हैं। हम इस परियोजना को लागु करने में स्थानिय स्वसरकारी संस्थानों के रल सरकार और एजलल लाइफ केर से प्राप्त समर्थन को धनिवाद अदा करते हैं। प्रारंभिक चरण में विशिशग्य डॉक्टरों के नेत्रित्व में इस परियोजना को आठ जीलों के 2500 स्कुलों में पहले ही लागु कर दिया गया है। परियोजना की विभिन गति विधियों को अनुभवात्मा क्षिक्षण विधियों के माध्यम से कार्यान वित किया जा रहा है। विभिन विशय जैसे प्री टेस्ट, एनिमेशन वीडियो, विशिशग्य डॉक्टरों द्वारा जागरुकता कक्षाएं, स्लाइट शो, मैजिक शो, पपेट शो, जैसे मनोरंचन कार्यक्रमों के जरिये संदेश दे रहे। इंटरेक्टिव सत्रों से विभिन विशय प्रस्तूत किया जाता है। और इस कार्यक्रम से छात्राओं ने कुछ सीखा है ये समझने के लिए परिक्षाएं भी आयोजित की जाती हैं। आज आप मासिक धर्म स्वच्चता पर आयोजित एक कक्षा सुनने जा रहे हैं। हम इस बात पर भी चर्चा करेंगे कि उप्योग किये गए पैड को सुरक्षित रूप से कैसे निपटाएं। फिर हम मनोरंजक कारिक्रम द्वारा इस विशय पर कुछ और सीखेंगे। अंत में हम एक परिक्षा आयोजित करेंगे ताकि हम ये जान सकें कि आपने विशय को ठीक से समझा है या नहीं। मासिक धर्म स्वच्चता के महत्व को सरल तरीके से समझाने के लिए डॉक्टर एनिमेशन वीडियो का भी उप्योग करते हैं। इस सत्र में डॉक्टर, मासिक धर्म चक्र, गर्भधारण की प्रक्रिया और गर्भावस्ता जैसे विशयों की व्याख्या करते हैं। शीपैड केरल राज्यब महिला विकास निगम लिमिटेड और एचले लाइफ केर लिमिटेड द्वारा संयोगत रूप से लागु किया गया एक कारिक्रम है। डॉक्टरू एवम, विशेशग्यों और जादुगरों की टीम ने कक्षाए चलाकर छात्रों को सरल और आसान तरीके से विशयों को समझाने का अच्छा काम किया है। इस परियोजना के दूसरे चरण का उद्गातन Government Girls High School मल्यन किश में केरल राज्य महिला विकास निगम लिमिटेड की अध्यक्षा सूश्री के एस सलिका द्वारा किया गया है। इस परियोजना के पहले चरण की रिपोर्ट HLL Life Care Limited में तक्निकी और प्रचालन विभाग के निर्देशक श्री E.A. सुब्रमन्यन द्वारा किरल राज्य महिला विकास निगम लिमिटेड को सौपी गई। इस परियोजना के माध्यम से एक स्वस्त हस्तक्षेप के जरिये विशेश्टह लड़किया कम उम्र में परिपक्व हो जाते समय हम मासिक धर्म स्वच्छता की बारे में जाकरुकता पैदा करने में सपल हुए हैं। एरल राज्य महिला विकास निगम लिमिटेड युवा लड़कियों के बीच ग्यान का विकास करने में बहुत आभारी हैं और इस परियोजना के माध्यम से उनके मानसिक तनाव को कम कर सका। इस क्षेत्र में बहतर काम कर रहे HLL Life Care Limited के साथ देने में हमें बहुत खुशी है। HLL Mangalore Refinery Petrochemicals Limited की CSR निधी के समर्थन से करणाटक राज्य के आकांक शात्मक जिलों रायचूर और यदगीर में एक व्यापक मासिक धर्म स्वच्छता जागरुकता कारिक्रम लागू कर रहा है। इसके अलावा हम ऐसे अनेक कारिक्रमों को लागू करने हैं तो सरकारी संस्थाओं, सरकारी निकायों के CSR निकाय और निगमों से समर्थन चाहते हैं ताकि ये सुनिश्चित करें कि ये संदेश दुनिया भर में पहुंचता है।